नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप एक नई email id कैसे बना सकते हैं। दोस्तों आपने ध्यान दिया होगा कि स्मार्टफोन के अंदर कुछ भी यदि काम करना हो, जैसे कि आप जैसे कि प्ले स्टोर यूज करना हो, जीमेल यूज करना हो, गूगल यूज करना हो, क्रोम ब्राउजर यूज करना हो, यूट्यूब यूज करना हो, कुछ भी यूज करना हो, आपको कहीं ना कहीं email id की आवश्यकता पड़ी जाती है। तो दोस्तों कैसे आप एक नई email id बना सकते हैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। यदि आपको भी जानना है तो हम वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहेगा। तो दोस्तों मैं हूं प्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Choubey Ji Technical. तो चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए नई email id बनाने के लिए सबसे पहले आपको देखिए यहाँ पर देखिए आप जीमेल इसके ऊपर क्लिक कर सकते हैं, इसके ऊपर चलिए हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं। एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप जैसे आते हैं यहाँ पर ऊपर देखिए नई email id बनाने के लिए ऊपर इस वाले आइकन पे क्लिक करना होता है। एंड यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर थोड़ा नीचे आना है एंड नीचे क्या आना है आपको सामने का ऑप्शन नजर आएगा ऐड अनदर अकाउंट, ठीक है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं फिर आपको गूगल पे क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों गूगल पे क्लिक करेंगे फिर चेक इन्फॉर्मेशन आएगा लिखा, फिर आपको एक बार वेरीफाई करना होगा, यहाँ पर अपना कोड देना होगा जो आपके मोबाइल का होगा, कंफर्म पे कर, क्लिक करना होगा एंड वापस चेकिंग इन्फॉर्मेशन लिखेगा, यहाँ पर वेट करना है। यहाँ पर दोस्तों जैसे आप आते हैं यहाँ पर आने के बाद में देखिए आपसे पूछता है एक नया चीज़ यहाँ पे email id डालने के लिए। हालांकि आपके पास email id नहीं है या फिर आपको नहीं बनानी है तो यहाँ पर एक ऑप्शन नजर आएगा क्रिएट अकाउंट, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करते हैं यहाँ पे देखिए फिर पूछता है माई माई सेल्फ या फिर मैनेज माई बिजनेस। तो आप खुद के लिए अधिकतर लोग बनाते हैं तो खुद के लिए यानी कि फॉर माई सेल्फ इसके ऊपर क्लिक करना होगा फर्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर। एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको यहाँ पर दोस्तों आपको फर्स्ट नेम एंड सरनेम ये लिखना होगा। चलिए हम लिख लेते हैं, फिर यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद मतलब अपना नाम लिखकर नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ बतानी होगी, जिसमें बर्थडे और जेंडर बताना होगा। तो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिए और जेंडर यहाँ पे सिलेक्ट करके फिर यहाँ पे नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए, ठीक। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको एक क्रिएट ए जीमेल एड्रेस, एक ईमेल अकाउंट मतलब ईमेल अकाउंट जो होता है जीमेल एड्रेस अपने हिसाब से एक बना लीजिए, जिसमें आप लेटर और नंबर और फुल स्टॉप ये सब यूज कर सकते हैं। या फिर आप चाहे तो यूज़ मोबाइल इसके ऊपर क्लिक करके भी आप यूज़ मोबाइल पर जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे क्या होगा, sign up with mobile number, आप चाहे तो मोबाइल नंबर के द्वारा भी साइन अप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए यूज़ जीमेल या फिर यूज यस यूज नंबर, तो आप यूज़ नंबर पे क्लिक कीजिए। जगह देखिए यहाँ पे क्या होगा, आप यूज़ नंबर पे क्लिक कीजिए एंड यहाँ पे checking your number tick will है, यहाँ पे आपको थोड़ा वेट करना होगा। यहाँ पे दोस्तों आपका नंबर आ जाएगा अपना। फिर यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद थोड़ा नीचे जाना, I agree पे क्लिक करना है एंड I agree पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर एक पासवर्ड बनाना होगा आपको, जैसे कि हम पासवर्ड अपने मन से बना लेते हैं।
यहाँ पर दोस्तों पासवर्ड बनाने के बाद में ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपको अपने मोबाइल नंबर के द्वारा ही आगे बढ़ना है, जैसे मैंने यहाँ पे बताया है, ताकि आप कभी भूल भी जाओ अपनी ईमेल आईडी तो वापस रिकवर हो जाए। कई लोग मोबाइल नंबर के द्वारा करते नहीं है और बाद में ईमेल आईडी भूल जाते हैं, फिर उनकी रिकवर नहीं हो पाती, मतलब वापस प्राप्त नहीं हो पाती है। चलिए हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं पासवर्ड डालकर, और जैसे हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए हमारी जो ईमेल आईडी है यहाँ पे अपने हिसाब से बन चुकी है। एक मतलब आपका नाम होगा उसके हिसाब से इन्होंने एक ईमेल आईडी बना दी है। अब आप चाहते हैं कि ये ईमेल ये ईमेल एड्रेस नहीं होना चाहिए, मैं अपने मन से बनाना चाहती हूँ या चाहता हूँ, तो यहाँ पर एडिट योर जीमेल एड्रेस इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे मैं एक ईमेल एड्रेस अपने हिसाब से जनरेट करूँगा, मतलब बनाऊँगा और चेक करूँगा कि ये मौजूद किसी और ने तो नहीं बना रखी है, नहीं बनाई होगी तो मुझे मिल जाएगी। चलिए मैं एक बनाता हूँ एक। यहाँ पर देखिए दोस्तों ऊपर ईमेल एड्रेस जो अपने मन से गूगल ने बना के मुझे दी है कि इसका मैं यूज कर सकता हूँ। हालांकि इसने ऑप्शन ये भी दिया था कि आप अपने मन से भी ईमेल एड्रेस बना सकते हैं, तो मैंने एक ईमेल एड्रेस यहाँ पे अपने आप यहाँ पे लिखा है। अब एक बार मैं यहाँ पे डन पे क्लिक करता हूँ, देखता हूँ क्या कहता है। अब डन पे मैंने क्लिक किया, ये कह रहा है कि ये जो ईमेल एड्रेस है ऑलरेडी किसी और ने ले रखी है, तो आप कुछ और इसमें थोड़ा बदलाव कीजिए और बदलाव करके चेक कीजिए कि आप ये बिल्कुल नहीं बना रहे हैं कि नहीं बना रहे हैं। तो चलिए हम यहाँ पर थोड़ा नंबर वंबर अलग बदल देते हैं ताकि सही हो जाए। यहाँ पे दोस्तों मैंने इसमें बदलाव किया है एंड यहाँ पे डन पे क्लिक करेंगे। चलिए हम डन पे क्लिक करते हैं और देख लेते हैं। ये देखिए ये बिल्कुल सही निकला, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये ईमेल एड्रेस मैं चाहूँगा मतलब यूज करना और ये ईमेल एड्रेस मेरे लिए अब बन गई है। अब चलिए हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद थोड़ा वापस नीचे आना है एंड I agree पे क्लिक करना है एंड I agree पे क्लिक करते ही हमारी जो ईमेल एड्रेस है मतलब ईमेल आईडी है बन के रेडी हो चुकी है। अब उस ईमेल एड्रेस का यूज हम कहीं पर भी आराम से कर सकते हैं। देखिए गूगल सर्विस ऐसे लिखा हुआ नजर आएगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं मैंने gmail id के अंदर मतलब यहाँ पे जीमेल के अकाउंट जीमेल ऐप के अंदर यहाँ पे मेरी ईमेल आईडी यहाँ पे अब नज़र आ रही है जो इस नाम से बनी थी और ईमेल एड्रेस भी आपको यहाँ पे दिख रही होगी, ठीक है। तो यहाँ पर मेरी ईमेल आईडी बन चुकी है, ठीक। तो दोस्तों यही तरीका है जिसके माध्यम से आप एक नई ईमेल आईडी बना सकते हैं और मोबाइल नंबर आप जरूर दीजिए अपने ईमेल एड्रेस को बनाते के साथ ही, मतलब लिंक कर दीजिए मोबाइल नंबर को, ताकि आप मान लीजिए यदि भविष्य में अपना ईमेल एड्रेस भूल जाते हैं तो उसी मोबाइल नंबर के द्वारा आप अपने वापस से उसी ईमेल एड्रेस को रिसीव रिकवर कर सकते हैं, क्योंकि उसी पर ओटीपी आएगी। इस बात का विशेष ध्यान रखें। और दोस्तों आपको जानकारी हो वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी हो वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।